Hello guys, welcome on my YouTube channel. आज के वीडियो में मैं बात करने जा रहा हूँ जो PG classes हैं और UG classes हैं उनकी एडमिशन स्टार्ट हो चुकी है HPU के अंदर, जिसमें कि ICDEOLs और जो HPU के रेगुलर और प्राइवेट कैंडिडेट्स हैं उन दोनों के लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों की एडमिशन स्टार्ट हो चुकी है। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे कैसे आप अप्लाई कर सकते हो और ऑनलाइन कैसे अप्लाई कर सकते हैं, ऑफलाइन कैसे अप्लाई कर सकते हैं और क्या प्रोसीजर रहेगा और कब तक लास्ट डेट है, सारी डिटेल्स वीडियो में जानेंगे। तो सबसे पहले मेरी रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, सब्सक्राइब के साथ में बेल आइकन पे क्लिक कर दें ताकि आपको मेरे अपकमिंग वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। और इस वीडियो को डालने के लिए मैं थोड़ा लेट हो गया, उसके लिए सॉरी। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जैसे ही आप एडमिशन्स के लिए यहाँ पे चेक करोगे तो आपने एक सर्च क्या करना है, P G exams dot H P U Shimla dot in पे जैसे ही आप लॉगिन करोगे, सॉरी जैसे ही आप ब्राउज़र में डालोगे, लिंक पे क्लिक करोगे तो आप सीधे ही एक इस पेज पे आ जाओगे। देख सकते हैं यहाँ पे इस तरह से पेज है जिसमें होम, स्टूडेंट, कॉलेज सारा लिंक दे रखा है। तो आपने यहाँ पे देख सकते हैं नोटिफिकेशन सेक्शन लगा हुआ है यहाँ पे, click here for log in to student portal L L M and M Phil second semester fresh candidates session उन्नीस बीस एंड सेकंड सेमेस्टर फॉर उन्नीस बीस। तो उससे नीचे आप देख सकते हैं click here to apply first semester fresh for regular और private candidates classes for session twenty twenty one. और यहाँ पे नीचे देख सकते हैं click here to log in to student portal PG direct और regular private for third five semester. तो इस तरह से जो सेशन पहले के हो चुके हैं उसके लिए भी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो PG classes के लिए डायरेक्ट। और यहाँ पे आप देख सकते हो नीचे थर्ड नंबर पे, सॉरी फोर्थ नंबर पे लगा click here to apply first semester fresh for ICDEOL candidates session बीस इक्कीस। तो मैं आपको किसी एक लिंक पे क्लिक करके बता देता हूँ। तो जैसे मैं इस लिंक पे क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हैं इस तरह से आपके पास ये खुल के आ जाएगा। यहाँ पे आपको बता रखा है welcome to online admission system, तो ये ऑनलाइन का सिस्टम है। और यहाँ पे देख सकते हैं आप university students, students who are studying in the university campus, they click on university students then log in through जो प्री एडमिशन आईडी है और पासवर्ड, उससे क्लिक कर सकते हैं यहाँ पे। तो यू यहाँ पे देख सकते हैं अभी यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स के लिए ही है ये, स्टूडेंट्स हु आर स्टडिंग। तो अगर यहाँ पे देख सकते हैं ये सिर्फ उन्हीं के लिए खुल रहा है जो यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स हैं। और हम बैक चलते हैं, सॉरी, तो जैसे हम बैक चलेंगे तो जैसे मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, आप देख सकते हैं यहाँ पे आ रहे हैं। तो अभी इसमें देख सकते हैं यहाँ पे student who are studying in the university campus, वो यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट के लिए क्लिक करेंगे जो यूनिवर्सिटी कैंपस में पढ़ रहे हैं, और जो कॉलेज में रेगुलर एडमिशन लेंगे वो इस पर क्लिक करेंगे, और अदरवाइज़ आप आर ई एम ई स्टूडेंट्स पे क्लिक करेंगे। और यहाँ पे देख देख सकते हैं आप, click here to read PG private candidates instruction carefully before proceeding further. तो आप इस पर चेकआउट कर सकते हैं, आपको पूरी डिटेल्स यहाँ पे डाउनलोड हो जाएंगी। तो आपको मैं बता देता हूँ यहाँ पे examination fees is to be paid online only, online ही आप पे कर सकते हो। Please fill in the separate form for each semester, her semester के लिए आपने अलग फॉर्म भरना है। Incomplete forms are liable to be rejected और रिजेक्ट कर दिए जाएंगे। और यहाँ पे पूरी डिटेल दे रखी है। Candidates who are appearing private for the first time in M A first semester और डायरेक्ट सेकंड सेमेस्टर में इनक्लोज्ड अटेस्ट कॉपीज ऑफ we. तो इस तरह से आपकी जो प्रीवियस जो भी रही होगी, जैसे बी ए बी एस सी की होगी, उसकी अटेस्ट कॉपीज़ आपको सेंड करनी होती है, जिसमें 45% मार्क्स होने चाहिए और 40% जो है वो एस सी एस टी के लिए होना चाहिए, जो आपने अटेस्टेड करके वहाँ भेजनी होती है। ठीक है, तो ये कुछ एक कंडीशंस हैं जो कि यूनिवर्सिटी ने यहाँ पे इसमें दे रखी हैं। अब मैं आपको बता देता हूँ, हम चलते हैं दोबारा से। आप अगर जैसे ही स्टूडेंट्स पे क्लिक करते हैं आर ई एम ई स्टूडेंट्स पे, तो आपको यहाँ पे लॉगिन करने को बोल रहा है, और अगर आप न्यू हो तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है। आप देख सकते हैं यहाँ पे click here for new registration. तो जैसे मैं इस पर क्लिक करता हूँ न्यू रजिस्ट्रेशन के लिए, तो आपके पास फिर से वही पोर्टल खुल के आ गया है। हम नीचे चलते हैं, दोबारा से क्लिक करके देखते हैं। तो आपको यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे पहले तो पर्सनल इन्फॉर्मेशन आपको डालनी है, कौन सा आपका सब्जेक्ट है, जैसे कौन सी मास्टर डिग्री के लिए आप यहाँ पे अप्लाई करना चाह रहे हो। देख सकते हैं यहाँ पे सारे ही दे रखे हैं। यहाँ पे आ, आप यहाँ पे देख सकते हैं ICDEOL के लिए इन्होंने सेपरेट कॉलम बना रखा है। तो डिप्लोमा इन टूरिस्ट गाइड जैसे सारे दे रखे हैं। तो आप अगर ICDEOL से करना चाह रहे हैं, जैसे बी एड ICDEOL के लिए यहाँ पे दे रखा है, तो आप जो भी सब्जेक्ट जो भी सब्जेक्ट में कर रहे हो और जिस भी स्ट्रीम से कर रहे हो, जैसे अगर आपने रेगुलर करनी है तब भी और ICDEOL के थ्रू कर रहे हैं तब भी आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं। तो जैसे मैं आपको एक यहाँ पे सिलेक्ट करके बता देता हूँ, एम कॉम आप कर रहे हो ICDEOL से, तो मैं सिलेक्ट कर देता हूँ।
उसके बाद ये यहाँ पे आपसे कैपेसिटी पूछ रहे हैं तो ICDEOL सेलेक्ट कर लेंगे आप, ठीक है। फिर उसके बाद सिलेक्ट कॉलेज पूछना है तो ICDEOL शिमला, तो वहीं से आप कर रहे हो तो ये वहीं से आपका आएगा। उसके बाद आपने नाम डालना है यहाँ पे, पूरी मदर फादर डिटेल पूरी डाल के नेक्स्ट जो रहेगा। उसके बाद अपलोड डॉक्यूमेंट्स पे, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स क्या मांगते हैं, ये मैट्रिक का जो सर्टिफिकेट मांग, उसकी पूरी डिटेल्स मांग रहे हैं ये यहाँ पे। तो ये सब फिल करने के बाद आपको कैटेगरी चूज़ करनी है, यहाँ पे आप हैंडीकैप्ड हो, पूरी डिटेल्स फिल करनी है। तो इसके बारे में अगर आपको नहीं कोई इन्फॉर्मेशन है तो मैं पूरी डिटेल में बता दूंगा आपको कि इसमें कौन-कौन सी जो डिटेल्स हैं वो कैसे कैसे भरनी है, और इसमें एग्ज़ाम्स डिटेल भरनी है, जो भी आप सब्जेक्ट चूज़ करते हो वो भरने हैं आपने, ठीक है। तो आप देख सकते हैं कौन-कौन से हैं, पर्सनल इन्फॉर्मेशन भरनी है, डॉक्यूमेंट अपलोड करने हैं, एग्ज़ाम्स डिटेल भरनी है। देन आफ्टर दैट आपको सब्जेक्ट डिटेल्स इसमें भरनी पड़ेगी। एप्लीकेशन समरी आपके पास आ जाएगी, उसको आपने एक बार चेकआउट कर लेना है, फिर पेमेंट के लिए आपने अप्लाई कर देना। और लास्ट स्टेप जो रहेगा ऑनलाइन पेमेंट करने के बाद वो आप एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट कर देंगे। तो ये कुछ एक स्टेप हैं जो आपने फॉलो करने हैं, और इन जिनको जैसे ही आप फॉलो करते हो तो आपका जो फॉर्म है वो फिल हो जाएगा। तो मैं दोबारा से बता रहा हूँ कि जो फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं तो इसको जितने से ज़्यादा शेयर हो सकता है, जो भी आपके कैंडिडेट्स इतने दिनों से ICDEOL की एडमिशन्स का वेट कर रहे थे उन तक पहुंचा दें ये मैसेज, ताकि वो टाइमली एडमिशन्स ले सकें। तो इसमें देखते हैं, इसमें लास्ट डेट, लास्ट डेट का कुछ नहीं बता रखा है, तो हम बैक चलते हैं, फिर देखते हैं वहाँ पे जाके कि लास्ट डेट क्या बता रखी है। तो यहाँ पे तो लास्ट डेट का उन्होंने कुछ नहीं बताया हुआ है, बट स्टिल ये HPU की हेल्पलाइन नंबर भी है, बट स्टिल ये उठाते नहीं है, बट फिर भी आप एक बार यहाँ पे कॉल कर सकते हैं, अगर आपकी बात हो जाती है उनसे तो वेल एंड गुड। यहाँ पे एक बार दोबारा से इस पर क्लिक करके देखते हैं, तो यहाँ पे तो इस यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स के लिए ही बोल रहा है, बट आप इस लिंक पे ईज़िली वर्क करेगा, इस लिंक पे आप क्लिक कर सकते हैं। और यहाँ पे इस लिंक पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे अपनी जो भी आपकी वो रहेगी कैटेगरी और जिस भी आप के लिए अप्लाई कर रहे हैं, जिस भी डिग्री के लिए, उसके लिए आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। तो ये था आज का वीडियो जिसमें हमने बात की जो PG classes की एडमिशन फॉर्म्स हैं वो स्टार्ट हो चुके हैं, तो वो आप भर सकते हो। Thank you.